Good afternoon class tenth. Class tenth के आज के चैप्टर में हम वही पिछले एक्सरसाइज 1.3 पर ही चलेंगे। हमने आपको पिछले एक्सरसाइज में प्रश्न करवाया था, एक्सरसाइज 1.3 का प्रश्न नंबर एक करवाया था और उसमें प्रश्न था कि सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो आज एक्सरसाइज 1.3 का प्रश्न नंबर एक जो आपने इसको किया हुआ है, वह सही प्रश्न एक मैंने आज एक और करवाया है। माना प्रश्न लिखा हुआ है, सेम वही प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। मैंने आपको कहा था कि ये, ये प्रश्न परीक्षा में हर वर्ष आता है और इस वर्ष भी जरूर आएगा। अ, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। मैंने इससे पहले जो प्रश्न कराया था वो वर्गमूल पाँच लिखा हुआ था, तो मैंने ये कहा था कि जो है इस प्रश्न में जो है यहाँ पर संख्या कोई भी चेंज हो, आपको पूरा तरीका सवाल का वैसा ही पूरा सर तरीका वैसा ही करना है, सिर्फ आपको संख्या चेंज करनी है कि यहाँ पर स्क्वायर रूट सेवन की, स्क्वायर रूट सेवन लिखना है। तो यहाँ पर कभी स्क्वायर रूट सेवन आता है, कभी स्क्वायर रूट फाइव आता है, कभी स्क्वायर रूट थ्री आता है, कभी स्क्वायर रूट इलेवन आता है, अन्य अलग अलग संख्याएं आती रहती हैं। लेकिन इस प्रश्न में जो अगर आपने एक प्रश्न को याद कर लिया तो सारे के प्रश्न, सारे प्रश्न वैसे करना है। उस प्रश्न की तरह यहाँ पर एक्सरसाइज 1.3 का पहला प्रश्न था, उसमें लिखा हुआ था कि सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। आज एक ऐसे प्रश्न मैंने आपको समझाया है यहाँ पे, सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्रश्न का तरीका पूरा वही रहेगा, पूरा मेथड वही रहेगा, आपको लिखना भी सेम वही लिखना है, केवल वहाँ पर स्क्वायर रूट फाइव था, यहाँ पर आपको स्क्वायर रूट सेवन करना है। अब उसी की तरह हम इसको ऐसे करेंगे, इसका विरोधाभास मैंने कहा था, कहा था कि इस प्रश्न को आपको अपोजिट के रूप में मानना है, अपोजिट से इसको हल करना है। माना वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है, तो यहाँ पर उसी की तरह हमें लिखना है कि माना वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है। मैंने प्रश्न पूरा हल कर रखा है, मैं आपको एक बार समझा रहा हूँ इसको। अगर वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है तब वर्गमूल सात बराबर पी बटे क्यू, क्योंकि हम जानते हैं अगर वर्गमूल सात को मैंने परिमेय संख्या माना हुआ है, परिमेय संख्या को हम पी बटे क्यू के रूप में लिखते हैं, इसलिए वर्गमूल सात बराबर पी बटे क्यू है, जहां पर क्यू बराबर नहीं है जीरो की। आपको लिखना पड़ेगा कि क्यू बराबर नहीं है शून्य की। उसके बाद फिर वो लिखना पड़ेगा आपको जो आपने उससे पहले प्रश्न में लिखा था कि माना पी और क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड सारणिष्ठ नहीं है, उसमें आपने वो यही लिखा हुआ था, पूरी लाइन हुई थी, यहाँ भी आप वही लिखेंगे। अब चूंकि वर्गमूल सात बराबर पी बटे क्यू, उस प्रश्न में था एक्सरसाइज वाले में चूंकि वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू, यहाँ पर हमने वर्गमूल सात दे रखा है तो हम यहाँ लिखेंगे चूंकि, अब चूंकि वर्गमूल सात बराबर पी बटे क्यू, इसलिए पी बराबर वर्गमूल सात क्यू, क्योंकि हमने जब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई किया, बस गुण किया, तो पी को यहाँ एक से गुणा किया, सात वर्गमूल सात को क्यू से गुणा किया, तो आया यहाँ पर गुणा पी बराबर वर्गमूल सात क्यू। अब दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, क्योंकि यहाँ पर स्क्वायर है ना, स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट को हमको हटाना है दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। तो हमने जब दोनों पक्षों का वर्ग किया तो यहाँ, यहाँ स्क्वायर किया, पी स्क्वायर इक्वल टू वर्गमूल सात क्यू स्क्वायर, ओके। फिर वर्ग करने पर पी स्क्वायर को पी स्क्वायर कर दिया, पी स्क्वायर बराबर, अब चूंकि यहाँ पर सात पर वर्गमूल भी है और वर्ग भी आ गया ऊपर से, जब वर्गमूल भी होता है वर्ग भी होता है तो केवल सात बच जाएगा, सात और क्यू स्क्वायर का क्यू स्क्वायर रहेगा, ये समीकरण नंबर एक बन जाएगा। अब मैंने उस की तरह भी कहा था जब पी स्क्वायर बराबर सात क्यू स्क्वायर है, हम ये लिखते हैं इसलिए पी स्क्वायर सात से क्या है विभाज्य है। इस कंडीशन में हमेशा जो है सात का भाग पी स्क्वायर में जाता है, क्योंकि यहाँ पी स्क्वायर और सात क्यू स्क्वायर लिखा हुआ है। अब पी स्क्वायर सात से विभाज्य है इसलिए पी भी क्या होगा सात से विभाज्य होगा, उसी की तरह सेम, इसलिए पी भी उसमें था पाँच से विभाज्य होगा, यहाँ पर पी भी सात से क्या होगा विभाज्य होगा। अगर पी सात से विभाज्य है इसलिए पी बराबर सात आर, क्योंकि जब सात का भाग पी में जा रहा है यानी कि सात अगर पी से विभाज्य है तो सात का भाग पी में हम कितनी बार देंगे आर बार जाएगा, तो पी बराबर क्या सात आर, ठीक है ना। तो यहाँ लिखेंगे, फिर लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, उसी की तरह इसमें इस समीकरण में दोनों पक्षों वर्ग करेंगे तो पी का वर्ग पी वर्ग और सात आर का वर्ग कोष्टक से सात आर का वर्ग, ध्यान रहे कोष्टक जो लगाना क्योंकि इस वर्ग है वो सात आर दोनों का है, सात आर वर्ग हो गया। पी वर्ग वर्ग करने के बाद पी वर्ग बराबर सात का वर्ग उनपचास आर स्क्वायर का आर स्क्वायर. फिर उसके बाद ये पर मैंने यहाँ पर कहा था समीकरण एक से लिखेंगे, ये पी स्क्वायर का मान है सात क्यू स्क्वायर, कहाँ से आया इस समीकरण जो एक से आया। हम यहाँ देख रहे हैं इस समीकरण में जो पी स्क्वायर है वो है सात क्यू स्क्वायर, तो हमने पी स्क्वायर की वैल्यू सात क्यू स्क्वायर को यहाँ रख दिया है। ये पी स्क्वायर की जगह हमने क्या रख दिया है सात क्यू स्क्वायर बराबर उनपचास क्यू आर स्क्वायर, समीकरण एक से हुआ ऐसे। अब सात क्यू स्क्वायर उनपचास इक्वल उनपचास आर स्क्वायर के बाद क्यू स्क्वायर इक्वल टू उनपचास आर स्क्वायर, ये सात को हम यहाँ भाग करेंगे, क्योंकि सात को हम क्यू स्क्वायर से गुणा कर रहे हैं, गुणा का उल्टा हो जाएगा भाग, तो सात का भाग उनपचास में दो सात सता उनपचास, तो यहाँ पर आ गया क्यू स्क्वायर बराबर सात सता उनपचास सात आर स्क्वायर. तो ऊपर की उसी तरह की तरह जैसे हमने यहाँ लिखा हुआ था कि पी स्क्वायर सात से विभाज्य है, हम यहाँ पर लिखेंगे क्यू स्क्वायर सात से, तब क्यू स्क्वायर सात से विभाज्य होगा, इसलिए क्यू भी सात से विभाज्य होगा। उसी की तरह यदि क्यू स्क्वायर सात से विभाज्य है, क्यू भी क्या है सात से विभाज्य है। अब क्यू भी सात से विभाज्य है, अब यहाँ लिखेंगे अर्थात पी व क्यू दोनों सात से विभाज्य हैं, सेम उसी की तरह, अर्थात पी व क्यू दोनों सात से क्या है विभाज्य हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर अभी सिद्ध किया था ऊपर समीकरण एक से थोड़ा नीचे पी भी सात से विभाज्य है और हमने यहाँ प्रूव कर रखा है क्यू भी सात से विभाज्य है। हम इस लिखेंगे अर्थात पी और क्यू दोनों सात से क्या हैं विभाज्य हैं, जबकि हमारा मानना था कि पी व क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड सारणिष्ठ नहीं है। हमने प्रश्न के स्टार्ट में, प्रश्न के शुरुआत में ये माना था, माना पी व क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड सारणिष्ठ नहीं है। इसका मतलब ये होता है माना पी व क्यू में एक के अलावा किसी अन्य संख्या का भाग नहीं आ रहा है। हमने यहाँ पर क्या माना कि माना पी व क्यू में एक के अलावा किसी अन्य संख्या का भाग नहीं आ रहा है, जबकि हमने यहाँ नीचे प्रूव कर रखा है।
कि पी व क्यू दोनों सात से क्या है, विभाज्य हैं। मतलब हमारा मानना था कि पी और क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड सारनिष्ठ नहीं है। तो यहाँ पर विरोध हो गया इसका। विरोध इसलिए हुआ, हमने ऊपर माना हुआ था कि पी व क्यू में सिर्फ पी और पी सात से विभाज्य है, हमने माना क्यू सात से क्या है, विभाज्य है। हमने ये भी माना था ऊपर, ये मेन है कि माना पी और क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड सारनिष्ठ नहीं है। मेन चीज हमने यहाँ पर क्या माना था, माना पी और क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड सारनिष्ठ नहीं है, जबकि इसका उल्टा यहाँ पर यह आ गया कि पी और क्यू दोनों सात से क्या है, विभाज्य है। तो विरोध आ गया। वहां पर था कि पी और क्यू सिर्फ एक से विभाज्य है, यहाँ गया पी और क्यू दोनों क्या है, सात से क्या है, विभाज्य हैं। जबकि हमारा यहाँ लिखा हुआ भी उसके बारे में, जबकि हमारा मानना था कि पी और क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड संनिष्ट नहीं है, जबकि हमारा यहाँ पर हमने क्या ना, पी और क्यू दोनों सात से विभाज्य हैं, जबकि हमने क्या माना था ऊपर पी और क्यू में एक के अतिरिक्त कोई अभाज्य गुणनखंड संनिष्ट नहीं है, परंतु यहाँ पर क्या गया कि सात भी है। तो हमने क्या माना था कि पी और क्यू में सिर्फ एक का भाग जा रहा है ऊपर, हमने यहाँ पर ये प्रूव किया कि पी और क्यू में सात का भाग भी जा रहा है। तो यह विरोधाभास हमारे त्रुटिपूर्ण कल्पना से प्राप्त हुआ है कि वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है। यह उल्टा उत्तर क्यों आया हमारा, यह यह विरोध क्यों हुआ, यह विरोध क्यों हुआ? यह विरोध इसलिए हुआ क्योंकि हमने जो है यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना बोलते हैं, गलत मानना। हमें गलत माना हुआ था, हमें गलत क्या माना हुआ था, हमें गलत माना हुआ था कि वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है। इस समय प्रूफ होता है कि हमने ये गलत माना हुआ था कि मान कि माना वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है, ये गलत माना हुआ था, यानी कि सही क्या होना चाहिए कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ पर इसको देखो, यह विरोधाभास हमारे त्रुटिपूर्ण कल्पना से, विरोधाभास में से उल्टा होना क्या, हमने कुछ और माना हुआ है और कुछ और आ रहा है, तो यह विरोध इसलिए हो रहा है, यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना से प्राप्त हुआ है कि वर्गमूल सात एक परिमेय संख्या है, अतः वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है, इसमें अपरिमेय होना था, सॉरी, ये अतः वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। तो एक्सरसाइज 1.3 का प्रश्न नंबर एक कराया था कि सिद्ध कीजिए वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। उसी तर्ज पे वैसा ही मैंने आपको ये समझाया है कि सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। तो हमने उसी विधि से केवल संख्याओं को चेंज करना है, पूरी विधि मिलेगी आपको, पूरी विधि को याद करना है और उस पूरी विधि को समझना भी है। और चूंकि प्रश्न को परीक्षा में हर साल आना ही आना है, इसलिए आपको इस प्रश्न को आना चाहिए, क्योंकि इस प्रश्न में तीन नंबर का या दो नंबर का प्रश्न में परीक्षा में हर साल आता ही है। अब इसी के बाद एक्सरसाइज वही 1.3 का प्रश्न नंबर दो, ये किताब से लिखा हुआ सवाल मेरा, ये सेम बुक से उतार रखा मैंने। ये सिद्ध कीजिए कि थ्री प्लस टू वर्ग टू स्क्वायर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। सिद्ध कीजिए कि तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो ये भी प्रश्न एक की तरह है, माना करना भी उसको हमें वही हल है। विरोधाभास से माना तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है, चूंकि हमें प्रूफ क्या करना है, अपरिमेय संख्या है। हम क्या मानेंगे कि यह एक परिमेय संख्या है, इसको हम गलत प्रूफ करेंगे। तो यहाँ पर प्रश्न दो प्रकार से आ रहे हैं। एक प्रश्न ये था इससे पहले कि सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल सात एक अपरिमेय संख्या है। छोटा सा प्रश्न है, मतलब छोटी संख्या है वर्गमूल सात। यहाँ पर प्रश्न लिखा हुआ है कि सिद्ध कीजिए कि तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो इस छोटे से लगने वाले प्रश्न को आप इस हल करेंगे, जो मैंने अभी आपको समझा रहा पूरा तरीका जो अभी आपने देखा इस हल करेंगे। जबकि जो ये थोड़ा बड़ा प्रश्न लग रहा है इसको करने का तरीका इस प्रश्न से भी क्या होगा, छोटा होगा। आप इसको बहुत शॉर्ट में करेंगे, इसको आप लॉन्ग नहीं करेंगे। और परीक्षा में प्रश्न कई बार आ चुका है, तो हम इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे इसको समझना स्टार्ट वही करेंगे। हल में माना तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है, इसलिए इसलिए जब तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक परिमेय संख्या है तो परिमेय संख्या हमने, हमने इसको माना हुआ है, तो हम इसको ऐसे लिखेंगे तीन धन दो वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू, जहाँ पर क्या है, जहाँ क्यू बराबर नहीं है किसके, शून्य के। तो हमने वहीं वहीं की तरह यहाँ पे लिखेंगे कि तीन चूंकि परिमेय संख्या है तो परिमेय संख्या को हम बिंदु पी बटे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। हम तब इसको लिखेंगे या अब यहाँ एक चीज़ समझिए आप, इस प्रश्न को आप कैसे करेंगे कि एक बराबर के एक पक्ष में रखेंगे वर्गमूल पाँच, माना इस पूरे इसमें अपरिमेय कौन सी है, वर्गमूल पाँच, जबकि दो तीन और पी बटे ये सब क्या है, परिमेय है। तो हम परिमेय परिमेय को परिमेय परिमेय को बराबर के इस साइड रखेंगे, जबकि अपरिमेय को बराबर के दूसरे साइड रखेंगे। कैसे रखेंगे, ध्यान सुनना जरा इसको है। तीन ऋण पी बटे क्यू मीन्स हमने पी बटे क्यू को मैं इस इसको इस तरफ ला गया, पी बटे क्यू के आगे प्लस चिन्ह है, प्लस का क्या बन गया, माइनस, मीन्स इसका हमने क्या कर दिया, पक्षांतरण कर दिया, इसको हमने इस पक्ष से इस पक्ष में बदल दिया। और देखो जरा बराबर, अच्छा इससे थोड़ा सरल तरीके से, इससे और अच्छे तरीके से, सरल तरीके से हम इसको ऐसा करेंगे, इससे अच्छा हम लिखेंगे दो वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू ऋण तीन। देखिए हमने क्या किया, सेम वही क्या, देखो दो वर्गमूल पाँच ऐसे उतार दिया, बराबर को ऐसे लिख दिया, पी बटे क्यू लिख दिया, और इस तीन को मैं यहाँ से पक्षांतर करके यहाँ ला गया। तो इसके आगे क्या चिन्ह था, प्लस का क्या हो गया, माइनस। तो हमने क्या कर दिया यहाँ पे, इस केवल इस इस टॉपिक में, सॉरी इसमें मैंने क्या किया, इस चरण में मैंने क्या किया, तीन को यहाँ से यहाँ ला गया, यानी कि प्लस का क्या बन गया, माइनस बन गया। अब या वर्गमूल पाँच बराबर, ये भिन्न आएगी, वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू ऋण तीन अब बटे दो। देखिए अब क्या किया, दो और वर्गमूल पाँच गुणा हो रहे हैं। अब देख रहे हैं यहाँ पर मल्टीप्लाई का चिन्ह होता है, इन दोनों के बीच हमेशा गुणा का चिन्ह होता है, गुणा का उल्टा क्या बन गया, भाग। तो गुणा से उल्टा क्या हो गया, भाग हो गया। तो वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो। तो मैंने आपको समझाया था इस प्रश्न में आपको क्या करना है, एक तरफ बराबर के एक तरफ क्या रखना है, अपरिमेय संख्या, और एक तरफ पूरी परिमेय संख्या। मीन्स जो भी वर्गमूल पाँच है या वर्गमूल तीन है या वर्गमूल दो है या वर्गमूल सात है, वो बराबर के एक तरफ रहेगा, एक साइड रहेगा, और अन्य जो परिमेय संख्याएं हैं वो सब बराबर के दूसरी तरफ रहेंगी।
इसके बाद हम लिखेंगे चूंकि पी बटे क्यू एक परिमेय संख्या है, क्योंकि हम जानते हैं पी बटे क्यू क्या होती है, हमें परिमेय संख्या होती है। चूंकि पी बटे क्यू एक परिमेय संख्या है, तब पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो भी एक परिमेय संख्या होगी। ये वाला पूरा ये जो दाएं पक्ष, दाएं पक्ष में है, ये दाएं पक्ष में जो भी है ये पूरा एक परिमेय संख्या होगी। इसलिए होगी क्योंकि ये भी पी बटे क्यू है, पी मीन्स ऊपर अंश में ये पूरा पी हो गया बटे क्यू, क्यू क्या हो गया दो, तो ये भी पी बटे क्यू है। जब पी बटे क्यू परिमेय संख्या है तो पी बटे क्यू का ही रूप ये भी है, तब पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो भी क्या होगी, परिमेय संख्या होगी। अच्छा, चूंकि पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो एक परिमेय संख्या है और पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो बराबर वर्गमूल पाँच है, वर्गमूल पाँच है। मीन्स इसको यहाँ समझिए, हमने यहाँ से यहाँ से स्टार्ट करो, चूंकि पी बटे क्यू परिमेय संख्या होती है, भाई पी बटे क्यू परिमेय संख्या होती है जिसको हम भिन्न पी बटे क्यू के रूप में लिखते हैं, वो हमेशा परिमेय संख्या होती है। चूंकि पी बटे क्यू परिमेय संख्या है इसलिए पी बटे क्यू ऋण तीन दो भी परिमेय संख्या होगी, क्योंकि अभी पी बटे क्यू के ही रूप में है। अब चूंकि पी बटे क्यू ऋण तीन एक परिमेय संख्या है, देखो यहाँ पर परिमेय संख्या है ना, परिमेय संख्या होगी, तो इसको याद, चूंकि पी बटे क्यू परिमेय संख्या है और पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो वर्गमूल पाँच है, ये हमने यहाँ से प्रूव करके देखो, ये ये पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो बराबर वर्गमूल पाँच, चूंकि पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो वर्गमूल पाँच है। यहाँ पे देखिए ये बराबर का चिन्ह है, बराबर के इस तरफ क्या है, परिमेय संख्या है, इस तरफ क्या है, अपरिमेय संख्या है। बराबर के बाईं तरफ क्या लिखी हुई है, परिमेय संख्या लिखी हुई है, बराबर के दाईं तरफ क्या होती है, अब भी अपरिमेय संख्या लिखी हुई है। क्योंकि हमने प्रश्न नंबर एक में, इस एक्सरसाइज के प्रश्न नंबर एक में प्रूव किया था कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है, तो समझो यह परिमेय संख्या है। अब ये परिमेय संख्या है बराबर ये परिमेय संख्या, और हम जानते हैं कि परिमेय और अपरिमेय संख्या कभी बराबर नहीं होती हैं। ये परिमेय संख्या है बराबर यह परिमेय संख्या है, जबकि हम जानते हैं कि परिमेय परिमेय क्या होती है, बराबर संख्याएं नहीं होती हैं, कभी भी बराबर नहीं होती हैं। हमने यहाँ लिखा हुआ है कि बी बटे क्यू तीन बटे दो एक परिमेय संख्या है और ये इसके बराबर है, यहाँ से यहाँ से ये इसके क्या है, बराबर है। अब पी बटे क्यू ऋण तीन बटे दो बराबर पाँच, अगर ये परिमेय संख्या है तो ये भी क्या है, परिमेय संख्या है। परंतु हम जानते हैं कि वर्गमूल पाँच क्या है, परिमेय नहीं है, अपरिमेय है। भाई इससे ये प्रूफ होता है कि ये परिमेय है तो ये भी परिमेय है। इस लाइन से प्रूफ हो रहा है पी बटा क्यू ऋण तीन बटा दो बराबर पाँच से प्रूफ हो रहा है। अगर ये परिमेय संख्या है, यदि यदि पी बटा क्यू ऋण तीन बटा दो एक परिमेय संख्या है तो वर्गमूल पाँच भी क्या होनी चाहिए, परिमेय संख्या ही होनी चाहिए। परंतु हम जानते हैं कि वर्गमूल पाँच तो परिमेय है ही नहीं, तो ये फिर विरोध हो गया, ये फिर क्या हो गया, विरोधाभास हो गया कि परिमेय, अगर ये परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या होनी चाहिए, परंतु हम जानते हैं कि ये परिमेय संख्या है ही नहीं, ये तो अपरिमेय संख्या है। परंतु यह सत्य है, ये यह सर्वविदित सत्य है कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। इसको हम लिखेंगे वर्गमूल, इसलिए वर्गमूल पाँच भी एक प्रमेय संख्या होगी। यहीं से मेन चीज़ ये है, यदि ये प्रमेय संख्या है तो ये भी क्या होनी चाहिए, प्रमेय संख्या होनी चाहिए। ये प्रमेय संख्या तो ये भी प्रमेय संख्या होनी चाहिए, इसलिए इसलिए वर्गमूल पाँच भी प्रमेय संख्या होगी। परंतु हम जानते हैं कि वर्गमूल पाँच प्रमेय नहीं है, अप्रमेय है। यहाँ पर क्या आ रहा है, वर्गमूल पाँच प्रमेय संख्या है, परंतु हमको पता है कि वर्गमूल पाँच क्या है, अप्रमेय संख्या है होगी। परंतु यह सर्वविदित सर्वविदित सत्य है कि सत्य है कि वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है, अप्रमेय संख्या है। परंतु यह सर्वविदित सत्य, सर्वविदित सत्य में से सत्य है कि सभी जानते हैं, परंतु यह सर्वविदित सत्य है कि वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है। जब यहाँ पर आ रखा है कि वर्गमूल पाँच प्रमेय के बराबर अप्रमेय, अगर ये प्रमेय है तो ये अप्रमेय है, सॉरी ये प्रमेय है तो ये भी प्रमेय है, क्योंकि प्रमेय के बराबर अप्रमेय नहीं होती है। यदि ये प्रमेय है तो ये भी क्या है, एक प्रमेय संख्या ही है। तो सही इसलिए वर्गमूल पाँच भी प्रमेय संख्या होगी। परंतु यह सर्वविदित सत्य है कि वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है। अब यहाँ पर आया कि वर्गमूल पाँच एक प्रमेय संख्या है, यहाँ पर आ रहा हुआ प्रमेय संख्या है। यह विरोध क्यों हो रहा है? ये विरोध इसलिए हो रहा है कि हमने ये गलत माना हुआ है कि वर्गमूल तीन धन दो पाँच एक प्रमेय संख्या है, अतः सही क्या होना चाहिए कि यह क्या एक अप्रमेय संख्या है। तो हम इसको ऐसे लिखेंगे उसी की तरह प्रश्न नंबर एक की तरह की यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण त्रुटिपूर्ण कल्पना से प्राप्त हुआ है कि तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक प्रमेय संख्या है। हमने शुरू में गलत माना हुआ था तीन धन पाँच प्रमेय संख्या है, अतः हम लिखेंगे लास्ट में अतः तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है। तो क्वेश्चन नंबर टू फिर देखिए, सिद्ध कीजिए कि तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है। तो हम मैंने विरोध से माना तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक प्रमेय संख्या है, इसलिए तीन धन दो वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू, जहाँ क्यू बराबर नहीं है शून्य की। अब दो वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू तीन, हमने इसको जो यहाँ कर दिया, इस तीन को हम यहाँ पक्षांतर कर दिया, इसका वर्गमूल पाँच बराबर पी बटे क्यू तीन, इसको गुणा का उल्टा भागा गया। हम लिखेंगे चूंकि पी बटे क्यू एक प्रमेय संख्या है, ये एक लाइन बन गई है पूरी, चूंकि पी बटे क्यू एक प्रमेय संख्या है तब पी बटे क्यू तीन बटे दो भी एक प्रमेय संख्या होगी, ये भी एक प्रमेय संख्या होगी। चूंकि पी बटे क्यू तीन बटे दो एक प्रमेय संख्या है और चूंकि प्रमेय संख्या है और ये इसके बराबर है, इसका मतलब वर्गमूल पाँच भी प्रमेय संख्या होगी, क्योंकि जब ये और ये बराबर हैं, प्रमेय के बराबर अप्रमेय तो होती नहीं है, अगर ये प्रमेय है तो उसके बराबर ये भी क्या होगी, प्रमेय होगी। तो हमने इसलिए लिखा हुआ, इसलिए वर्गमूल पाँच भी एक प्रमेय संख्या होगी। परंतु हम जानते हैं कि इसको ये भी कर सकते हैं, परंतु हम जानते हैं कि या परंतु यह सर्वविदित सत्य है कि वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है। यहाँ पर आ रहा है कि वर्गमूल पाँच एक प्रमेय संख्या है, अब यहाँ क्या आ रहा है कि वर्गमूल पाँच एक अप्रमेय संख्या है। यह उल्टा क्यों हो रहा है, एक जगह आ रहा है कि प्रमेय संख्या है, एक जगह आ रहा है कि अप्रमेय संख्या है। यह विरोध क्यों आ रहा है, हमारा ये विरोध हमारा गलत मानने से हो रहा है। हमने गलत क्या माना था, माना हुआ था सवाल के स्टार्ट में, हमने सवाल के स्टार्ट माना हुआ था कि माना तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक प्रमेय संख्या है, इसका मतलब ये सत्य है कि यह अप्रमेय संख्या है। तो हम इसको ये लिखेंगे कि यह विरोधाभास हमारी त्रुटिपूर्ण कल्पना से प्राप्त हुआ है कि तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक प्रमेय संख्या है। तो तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है। तो प्रश्न नंबर दो ये भी खत्म हो गया है, आप इसको फिर कॉपी में जरूर करना। अब उसी एक्सरसाइज 1.3 का प्रश्न नंबर तीन है, इसको भी आप खुद करेंगे फिर कॉपी में। पहला प्रश्न, सिद्ध कीजिए कि निम्न निम्न संख्याएं अपरिमेय संख्याएं। प्रश्न वही है, पहला, दूसरा, तीसरा। तो आप पहला प्रश्न कैसा करेंगे, प्रश्न नंबर एक की तरह, जो पहला प्रश्न मैंने आपको कराया था, तो वैसे ही जो है इसको भी आप कैसे करेंगे प्रश्न नंबर एक को। और जबकि प्रश्न नंबर दो और प्रश्न नंबर तीन को आप क्या करेंगे, इस प्रश्न नंबर दो की तरह, ये ये वाला जो मैंने आपको अभी अभी कॉपी में करवाया, फिर ये, तो आप समझ गए होंगे कि इस सेम प्रश्न नंबर जो है क्या तीसरे का पहला खंड है, वो किताब के प्रश्न नंबर एक की तरह करेंगे। जो प्रश्न ये था कि सिद्ध कीजिए कि वर्गमूल पाँच एक अपरिमेय संख्या है, जबकि इसी प्रश्न में दूसरा और तीसरा प्रश्न आप किसकी तरह करेंगे, प्रश्न नंबर दो की तरह करेंगे, जिसमें लिखा हुआ था कि सिद्ध कीजिए कि तीन धन दो वर्गमूल पाँच एक परमे अपरिमेय संख्या है। तो आप प्रश्न नंबर दो और प्रश्न नंबर तीन पूरा खत्म करके इसको चेक जरूर करवा दें। तो यहाँ पर ये प्रश्नावली भी खत्म होती है और नए टॉपिक के साथ अगले वीडियो में मुलाकात होगी। Thank you.